तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारे गुर किरपाल सिंग डेरी फार्मिंग चैनल पे इस वीडियो में हम आपकी बातचीत कराने जा रहे हैं वर्ल्ड फेमस मुर्ना बुल योवराज के ओनर करमवीर जी के साथ साथ ही हमने इनका जो यहाँ पर शेड है जहांकि इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और पास लगा हुआ घंटी का बटन जरूर दबाईए तो आईए पहले बात करते हैं करमवीर जी के साथ जो कि अभी अपने एक जोटे के सिंग तयार करा रहे हैं यह सर आपका नाम बताएंगे जी मेरा नाम करमवीर सिंग है जी क्या डेरी फारम का क्या नाम है अब सिंगी है जो जोटा है यह कौन से औरफ बेटा है अभी यह कितने मिनेंगा皮 तीन साह है तो इसका है जो मान का दूद का डीर्श के नाम है आपके पसमें ठीक है 3240 ऑब इसका सीमेन required कराते है जी 83 STS तो ये जो भी आप इस की व्यूठी बना रहे हैं, ये सिंग के लिए इसका क्या फायदा होता है? सुंदर लगेगा बढ़े में और खारिष बगार हैंउ तीयुष sacrific यह नाम आटेश के छाइब है यह यह बनने वाले यह है यह अपने वहाँ के है यह कोंगड बैनि के विवानी रिष्टिक से क्या नाम है जी आपका। श्र मेरा नाम नसीब है। आच्छा जी तो काहगे रहुए रहने वालें आप। तो आप इसके जो है । सिंग बंड़ है यहाँ सिंग बनाता हूं पैर बनाता हूं बाल काटा ओ binding जाड भी काटता हूं है जो बढ़ जाती है हां जी हां जी तो आपका फोन नंबर कितना है जी ट्रिपल नाइन वन फाइव थ्री एट शेवन फोर एट अच्छा है और नंबर है कोई तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे यहां पर जोटे की कमपेटिशन में उतरने की तयारी की जा रही थी अब आपको ले चलते हैं करमवीर जी के शेड में जहांके आप इनके द्वारा युवराज को और दूसरे जोटों को पश्वों को दिये जाने वाला जो फॉर्मूला है जो निट्रिंट्स ये देते हैं उन्हें भी आप अभी जान पाएंगी आजिंका है हुँ यह इसका डबा का दिखाना यह क्या चीज है यह यह लिवर टानिक और यह क्या है जिए जब देखियो जी इसा रिखियो जी सोड़ा फार जी सोड़ा फार के और यह दूद में मिल जा जा रहा है इसको अच्छा यह इसके युगराज की खुरा का स्वेरे की लिवर टानिक और इसके इसी जी नाम लिखा इसी का डपाई है लिखाना सोडियम एसिड फासफेट यह कितना डलना बड़ा है यह जी 20-25 ग्राम जी 20-25 ग्राम है चलो डालो एक और अधिर रहा है यह बड़ाज पर लाना इस इतार हुए एक बड़ा सवोटना का नहीं कोई भाज नाल देया कर दो को यह मुद्यक है कुल पॉह पलना के लिख यह खु़िए तो दोस्तों आपने देखा किस तरीके से योवराज को और दूसरे जोटों को यहाँ पे सप्लिमेंट दिये जा रहे हैं जिससे की इनकी सेहत और तंदुरुस्ती बनी रहती है योवराज को वैसे किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है लेकिन जो दर्शक इस फिल्ड में नए आए हैं उनको मैं बताना चाहूंगा कि योवराज वो बुल है जिसने पूरी दुनिया में चोटे पालने का जो शौंक है उसे पैदा किया आप यूट्यूब पे अगर किसी बुल की सबसे ज़्यादा वीडियो देख सकते हैं तो वो है योवराज बुल दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आपका फीड़बैक हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शियर करें हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक जरूर करें धन्यवाद